राधे राधे मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, अगर आप रोज़ की वही आलू बैंगन, आलू मटर, आलू टमाटर, आलू गोभी खा के बोर हो गए हो तो एक बार इस रेसिपी को ट्राई करो। आप सच में उंगलियाँ चाटते रह जाओगे और हमेशा यही बनाना पसंद करोगे। इसे बनाना है बेहद आसान। सबसे पहले हमने ले लिया यहाँ पे एक बैगन और इसका डंठल निकाल दिया है, इसका छिलका भी निकाल देंगे। वैसे टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो छिलका ना निकालें, लेकिन इसके छिलके की हालत कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं थी, इसलिए जो है हमने इस तरीके से इसका छिलका निकाल दिया है। कुछ दिनों से फ्रिज में बैंगन भी पड़ा हुआ था जिसकी कोई भी किसी को परवाह नहीं थी, और कुछ मटर भी छिले हुए पड़े थे जिनकी अब कोई शक्ल भी नहीं देखना चाहता था घर में। तो मैंने सोचा चलो क्यों ना सबको मिलाकर एक बढ़िया सी डिश बना देती हूँ। तो सबने मज़े से खाई और जो है सारी चीज़ें बेकार भी नहीं गई। हमने ले लिया एक प्रेशर कुकर, इसमें नीचे डाल दिया दो तीन चम्मच तेल और इसके हम इसमें मोटा मोटा काट करके डाल देंगे बैगन, और इसमें एक बड़े साइज़ का या फिर दो मीडियम साइज़ के टमाटरों को भी हम इस तरीके से मोटा काट करके डाल देंगे। बहुत कम मेहनत वाली ये रेसिपी है, लेकिन स्वाद इतना गजब का आएगा कि सब उंगलियां चाटेंगे। और यहाँ पर हमने जो मटर पड़े हुए थे ना छिले हुए पहले के, तो उनको भी मैंने डाल दिया। आप देख सकते हो उनकी भी हालत कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है, कलर थोड़ा सा फेड हो गया है। अब हमने एक आलू छीला, उसके हमने कर दिए मोटे मोटे टुकड़े, यानी कि दो आलू लिए हमने यहाँ पे। और इतने में आप आराम से चार लोगों के लिए सब्ज़ी बना सकते हो। और इसमें डालेंगे हम आधी छोटी चम्मच नमक। तो सारी चीज़ें आपको अपनी ज़रूरत और अपनी पसंद के हिसाब से लेनी है, यानी कि इंग्रेडिएंट तो यही रहेंगे, लेकिन अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा कर लेना था। थोड़ा सा पानी डाला है, थोड़ा का मतलब एक चौथाई कप पानी डाला है। और कुकर में हम तीन से चार सीटी लगाएंगे। यहाँ पर हमने तेल गरम होने रखा था, सरसों का तेल कढ़ाई में, एक तरफ कुकर में वो पक रहा है, इधर हम हमने डबल शिफ्ट अपनी शुरू कर दिया जिससे हमारा जल्दी से काम हो सके। हींग जीरा का तड़का लगा देंगे, हरी मिर्च डालेंगे, हमारे कटा हुआ लहसुन अदरक भी आप डाल सकते हो इसमें, और प्याज डाल देंगे। इस तरीके से हमने एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है। अब तेल में इसे बहुत ही अच्छी तरीके से इन सारी चीज़ों की हमने भुनाई करनी है। तो प्याज का कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होना चाहिए, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। और अब इसके बाद हम इसमें एक टमाटर और डाल देंगे। इस डिश में टमाटर का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, कलर भी बहुत अच्छा आएगा उससे। तो जो हमने उबालने में टमाटर डाला है ना, उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। और यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर, नमक, वही रोज़ वाले हमारे मसाले। पानी डाल दिया है थोड़ा सा, जिससे सूखे मसाले जले जले नहीं और एक बहुत ही बढ़िया सा मसाला हमें मिल जाए। और अब हमने यहाँ पे थोड़ा धनिया कम लग रहा था तो और डाल दिया। अब इस मसाले को इतना बढ़िया तरीके से पका लो कि ये ऊपर से तेल रिलीज़ कर दे। जब रोगन अच्छे से आएगा ना तो सब्ज़ी जब आप लास्ट में बन के तैयार होगी तो टेस्ट और कलर दोनों ही अच्छे आएंगे। थोड़ा सा हरा धनिया भी यहीं पे हमने डाल लिया है। बराबर चलाते हुए इसे मिक्स करेंगे, इस मसाले को, इस तड़के को अच्छे से पकाएंगे। अब यहीं पे मैं डाल रही हूँ गरम मसाला और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और यहाँ पर आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है दोस्तों कि जो आप सब्जियाँ उबाल रहे हो उसमें पानी कम डालना है और मीडियम फ्लेम पर ही आपने इसे पकाना है।
आप देख सकते हो यहाँ पे जब मैंने ढक्कन खोला है, इसमें पानी की मात्रा ज़्यादा नहीं है और इन सारी चीज़ों को हम हल्का हल्का मैक्स मैश कर लेंगे। बहुत ज़्यादा तो मैश नहीं करना है, आलू को हल्का हल्का तोड़ लेना है। अब यहाँ मसाला भी तैयार है। तो देखो हमारा काम कितनी जल्दी हो गया। जितनी देर में कुकर में ये सब्जियाँ पकी उतनी देर में हमारा तड़का तैयार हो गया। अगर हम इंतज़ार करते कि पहले सब्जियाँ पक जाएँ फिर हम बनाना स्टार्ट करेंगे तो कितना डबल टाइम लगता है ना। तो यहाँ पर देखो हमारी जो है दस मिनट के अंदर सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है। तड़के में डाल दिया है, इन सबको अच्छे से घुमा देंगे, अच्छे से मिला देंगे। और अगर बहुत ज़्यादा गाढ़ी लग रही है, आपको इतना गाढ़ा नहीं खाना है, थोड़ा पतला खाना है, तो आप इसमें पानी डाल दो थोड़ा सा। पूड़ी के साथ खाओ, चावल के साथ खाओ, रोटी के साथ खाओ, बहुत मज़ेदार लगती है। किसी को भी खिलाओ ये कोई भी इसे नापसंद नहीं करेगा। मैंने इसमें बहुत ही थोड़ा सा दो तीन टेबल स्पून बस पानी डाल दिया है कुकर को ही रिंस करके। अच्छे से हमने इसे मिला दिया। लो फ्लेम पर मैंने दो से तीन मिनट पकाया है कि सारी चीज़ें अच्छे से पक जाएं, एक दूसरे में घुल मिल जाएं, मसाले वगैरह। फिनिश करेंगे इसे एक चम्मच घी के साथ, पतली और लंबी कटी हुई अदरक के साथ और हरे धनिए के साथ, साथ ही थोड़े नींबू के रस के साथ। तो लास्ट में ये चार चीज़ें डालना मत भूलना, घी, अदरक, धनिया और नींबू। गैस की फ्लेम को ऑफ कर लिया है, अच्छे से इसे मिला देंगे। हमारी एकदम झन्नाटेदार तीखी चटपटी बहुत ही मज़ेदार ये सब्जी बन करके तैयार हो चुकी है और सभी ने उंगलियां चाट चाट करके खाई। देखो कितनी अच्छी बन गई। आप भी ट्राई करो ये बैंगन मटर की सब्ज़ी, बहुत पसंद आने वाली है आपको। वीडियो अच्छा लगा हो तो फटाफट से शेयर कर दीजिए, सभी के साथ में लाइक कर दीजिए, मेरे पेज और मेरे चैनल को ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा।